आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपको GERD की दिक्कत है, मतलब गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ की प्रॉब्लम है, या PEPTIC ulcer की दिक्कत है, या किसी बंदे को अगर heartburn की दिक्कत रहती है, हाइपर एसिडिटी की दिक्कत रहती है, या फिर उसको उसके पेट में जो है गैस की वजह से दर्द रहता है, मतलब गैस से संबंधित जो भी बीमारियां हैं, गैस से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उन सभी प्रॉब्लम्स को ठीक करने की दवा बताने वाला हूं इस वीडियो में, और उसका मैं रिव्यू करूंगा और बताऊंगा कि उसका एक्चुअली में क्या इस्तेमाल है, किस तरीके से उसका इस्तेमाल किया जाए, क्या-क्या डोजेज़ हो सकते हैं, क्या-क्या side effects हो सकती हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए। Pantakind flux capsule जो कि मैनकाइंड फार्मा द्वारा बनाया जाता है, ये 10 कैप्सूल की पैकिंग में आती है। इसकी एम आर पी एक सौ छत्तीस रुपये है और इसमें जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट पड़ा होता है Pantoprazole और Cinitapride होता है। Pantoprazole जो कि एक ppi drug होता है, पीपीआई मतलब होता है proton pump inhibitor. Stomach में एसिड को न्यूट्रलाइज करता है, एसिड के प्रोडक्शन को रिड्यूस करता है और आपके गैस को ईजिली पास कर देता है। प्रोकाइनेटिक का मतलब होता है कि आपके पेट में जाने के बाद में ये दवाई आपके आंतों के मोमेंट्स को बढ़ा देता है, आपके स्टूल को सॉफ्ट कर देता है और जिससे ईजिली आपका लैट्रिन जो है ढीला होकर निकल जाता है। और स्पेशली Pantakind flux capsule का इस्तेमाल GERD में किया जाता है और PEPTIC ulcer डिजीज़ में किया जाता है। GERD का मतलब होता है गैस्ट्रो esophageal reflux disease और PEPTIC ulcer का मतलब होता है, एक तरीके से समझ सकते हैं कि आपके स्टमक में, आपकी आंतों में जो इनर लेयर होती है, आपके पेट की और आंतों की जो इनर लेयर होती है, उसमें एक तरीके का घाव हो जाता है, उसी को हम PEPTIC ulcer बोलते हैं। GERD का मतलब होता है एक्सेस मात्रा में एसिड का प्रोडक्शन होने लगता है और वो ऊपर चढ़ने लगता है, आपके पेट में जो है चढ़ने लगता है। आपके पेट के ऊपर जो एसोफेगस होती है, जो आपकी सांस नली से और जो खाने की नली से जुड़ी होती है, वहाँ तक चढ़ने लगता है, उसी को हम esophageal reflux disease बोलते हैं। GERD में क्या होता है कि आपके सीने में जलन होगा, आपके पेट में दर्द होगा और आपका जो है खाना ठीक से पचेगा नहीं, अजीब अजीब गैस बनाएगा, आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स होंगी। और PEPTIC ulcer में आपके पेट में अधिक दर्द होने लगता है, आप खाना नहीं खा पाते हैं, खाना खाते हैं तो आपको जलन होती है, आपके पेट में बहुत अधिक जलन होने लगती है। इस तरह की समस्या देखी जाती है। दोस्तों, आ, शायद आप समझ गए होंगे कि Pantakind flux capsule का इस्तेमाल क्या है। दोस्तों, अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसको आप लेते हैं तो आपको डायरिया लग सकता है, या फिर आपके सर में दर्द हो सकता है, आपको फ्लॉटुलेंस हो सकती है, हेडेक हो सकती है, डिजीनेस हो सकती है। इसी तरह के कुछ टेम्परेरी side effects होते हैं, लॉन्ग टर्म side effects नहीं होते हैं। अगर इसके डोजेस की बात करें तो एडल्ट डोज खाना खाने के एक घंटा पहले आप इसको ले सकते हैं, दो टाइम ले सकते हैं, एक टाइम ले सकते हैं, जैसी जैसी कंडीशन होती है उस हिसाब से इसको दिया जाता है। दोस्तों आशा करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।